Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज के रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पर्सन का फुल एंड फाइनल डिसीजन क्या होगा और कब तक होगा। क्योंकि सब लोग पूछते हो कि कब तक लेंगे फैसला, क्या होने वाला है, क्या भावनाएं रखते हैं वो आपके लिए, क्या वो आपकी कमी महसूस करते हैं अगर आप उनके साथ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन पे हो। तो ये जो रीडिंग है ये सब लोगों के लिए है, चाहे आप नो कॉन्टैक्ट में हो, चाहे आप ब्लॉक सिचुएशन पे हो, चाहे किसी भी परिस्थिति हो, चाहे आप उनके साथ रिलेशनशिप में हो या नहीं हो, ठीक है। सो डेफिनेटली ये हस्बैंड वाइफ के लिए भी आप देख सकते हो, ठीक है। हो सकता है कि आप लोग हस्बैंड वाइफ हो, लेकिन हो सकता है for certain reasons you are not still together, ठीक है। ये सारे रीजंस भी हो सकता है, आउट ऑफ मैरिज रिलेशनशिप्स भी हो सकते हैं। सो लेट्स फाइंड आउट। तो आज मैंने यूज किया है pink candle. So pink candle definitely represents love, kindness and also femininity, ठीक है। सो फेमिनिन चीज को रिप्रेजेंट किया जाता है, even baby love, okay. So let's see. So of course timeless reading है, जेंडर न्यूट्रल रीडिंग है, मेल फीमेल सब लोगों के लिए है, तो आप इसको किसी भी वक्त देख सकते हो एंड एंजॉय कर सकते हो, there is no issue. Now basically मैं आपको बताना चाहूंगी, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट सेक्शन पे लिखे आपको कैसा लगा, कितना हद तक रेजोनेट हुआ है, और Instagram में मुझे फॉलो करें। Instagram का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। एंड आई होप आपको सारे क्लैरिटी यहाँ पे मिलेगा। I don't get involve in any type of personal paid predictions और any type of tarot predictions, okay, और bracelets और क्रिस्टल्स। सो प्लीज सेफ रहिए अगर कोई मेरे नाम पे यूज कर रहा है। This channel is only for spirituality and not for business. So let's start it. Okay, so आप अपने पर्सन का लगातार याद करते रहिए। Okay, so universe spirit guides and angels, please guide me in the right direction. Hmm, पूरी तरह से क्लियर दिख रहा है मुझे। यहाँ पे हार्ट सी हार्ट है, ठीक है। कुछ लोग के हो सकता है, फॉर एग्जांपल आज यहाँ पे एक स्नेक भी दिख गया मुझे, यहाँ पे, यहाँ पे अभी क्रॉलिंग स्नेक दिखा, यहाँ पे कैमल दिख रहा है। एक एक चीज करके मैं आपको बताते जाती हूँ। आज हम स्नेक को लेंगे इन अ नेगेटिव वे पे, ठीक है। और जिस तरह से सांप को आप इजीली ट्रस्ट नहीं कर सकते, चाहे आप उसको कितना भी केयर करो, दूध पिलाओ, ठीक है, कोशिश करो मनाने का या उसका जो नेगेटिव नेचर है चेंज करने की कोशिश करो, भले ही snake always represents the healing tendency, ठीक है, बट यहाँ पे मैं उसको नेगेटिव वे पे लेके आ रही हूँ क्योंकि मुझे आपको कुछ समझाना है। ओके, स्नेक भले ही चीज़ इस तरह से है, नाग, नागिन जो भी है, ठीक है, वो डस देते हैं, ठीक है। आप उनके ऊपर कम्प्लीटली ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो ये पर्सन के ऊपर आपने काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट तो किया था, आपने अपना लॉजिक को यूज़ नहीं किया बिल्कुल भी, आप सिर्फ बहते गए एक नदी की तरह, हवा की तरह, और आपको लगा कि ये पर्सन आपके लिए बेहतरीन रिश्ता साबित होगा। एंड डेफिनेटली ये पर्सन भी आपको फील कराते गए। यहाँ पे आपने इस तरह से किया होगा, या आप इस वीडियो देखते वक्त बोल रहे हो यस मैम you right. आप लोगों से में से बहुत सारे लोग हो सकते हैं एक्वेरियस, जेमिनी, लीब्रा हो, और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन का भी काफ़ी ज़्यादा वाइब्स है, बाकी साइंस भी देखते हैं। लिब्रा और एक्वेरियस का काफ़ी ज़्यादा वाइब्स है यहाँ पे। ओके, तो जिस तरह से मुझे यहाँ पे बिल्कुल महसूस हो रहा है किसी की पैर की निशानी यहाँ पे आ रहा है, तो ये पर्सन जो है पिछला आपके साथ जो भी किया है हिस्ट्री हो चुका है वो, तो वो सारे चीज़ वो भूलने की कोशिश कर रहे हैं और आपके साथ बीता हुआ जो भी लम्हे थे, मेमोरीज, ओके, आपके साथ शायद उन्होंने वाटर पार्क गए हो, कोई भी वाटर पार्क्स हो सकता है वो गए हो, कोई भी जगह पे उन्होंने आपके साथ विजिट किया हो, ट्रैवल किया हो। एक ट्रैवलिंग करने से अपने PARTNER के साथ कितना अच्छा अनुभूति होता है। भले ही शॉपिंग मॉल गए हो, कहीं ना कहीं पे तो गए होंगे, या अगर नहीं भी गए होंगे तो आप दोनों मिल के इकट्ठा बहुत सारे बातें हैं, पर्सनल बातें भी आपने शेयर किया, ठीक है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे फिजिकल रिलेशनशिप भी हो सकता है कि आप इन्वॉल्व हो चुके थे, क्योंकि आपने आपको कंप्लीट ट्रस्ट था इनके ऊपर, ठीक है। बट इन्होंने क्या किया, that was broken completely. जिस तरह से शीशा जितना भी आप जोड़ने की कोशिश करो वो आप एक साथ जोड़ नहीं सकते हो, अगर वो टूट जाता है तो। तो वो रिश्ता बिखर गया, आपने फिर से जोड़ने की कोशिश किया, लेकिन उनके पास शायद दो ऑप्शंस थे। यहाँ पे जब भी मैंने दो ऑप्शंस बताए तो यहाँ पे टू टू नंबर दिख रहा है मुझे, ठीक है। सो ये पर्सन इस तरह से फैसला लेते गए, लेकिन आपको कभी भी भनक तक लगने नहीं दिया कि आपसे वो मूव ऑन कर रहे हैं, ठीक है। या आपके दिल में, ठीक है, उनके दिल में आपके लिए और जगह नहीं है, या he or she was not feeling satisfied with the relationship. और ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा ख़राब लग रहा है। कैप्रिकॉन का एनर्जी है, कुछ डेविलिश, डेविलिश नेचर यहाँ पे मुझे दिख रहा है, ठीक है। ऑल राइट, और मुझे ये भी लग रहा है जिस तरह से अभी देखो ये मेरे पास एक मैसेज आ रहा है, और जिस तरह से मैं बहुत ज़्यादा स्केयर्ड हो गई, <laughs> अचानक आ रहा है ना, तो आपको भी वो चीज़ महसूस हुआ होगा जब उनका रवैया आपने देखा, एटीट्यूड आपने देखा और इस तरह से। ओके, now एक चीज़ आपको मुझे ये भी बताना है, यहाँ पे एस लेटर आ रहा है, फोर आ रहा है, एल आ रहा है, एम आ रहा है, के आ रहा है, आई आ रहा है, ए आ रहा है, एल आ रहा है।
आर भी आ रहा है तो काफ़ी ज़्यादा एक पैराशूट भी यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। जिस तरह से आप शायद जानते हो कि आ, रास्ते में अगर ड्राइविंग करना हो तो बहुत ज़्यादा क्लियर देखना आगे ज़रूरी है, लेकिन आपको कुछ भी क्लियर नहीं दिखाई दे रहा था क्योंकि ये पर्सन आपको एक मिरेज शो कर रहे थे। मिरेज आपको पता है क्या होता है? अगर आप रेगिस्तान में कभी गए होंगे तो वहाँ पे आपने देखा होगा, दूर से दिखता है कि वहाँ पे पानी है, लेकिन अगर सामने जाओ तो पानी नहीं है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो आपको पता चलेगा वो चीज़, ठीक है। तो उस तरह से मुझे लग रहा है कि जिस तरह से आपको बहम हुआ तो ये पर्सन की पूरी तरह से दोष है। यहाँ पे एक स्नेल फॉर्म हुआ तो काफ़ी रिलेशनशिप स्लो होता गया। जो पैशनेट वो पहले कनेक्शन था वो स्लो होता गया। नाउ ये पर्सन क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे आपके लाइफ में एंट्री करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। जिस तरह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है, they are trying to get into your life. यहाँ पे एक स्ट्रॉबेरी फॉर्म हुआ है। This is of course the shape of a strawberry. तो ये पर्सन आपको एक स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी <laughs> की तरह समझते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा कलरफुल है, reddish colour with the green, and definitely आप बहुत ज़्यादा जूसी हो उनके लिए, एरोमेटिक हो, मतलब बहुत ज़्यादा सुगंध मिलता है इस रिश्ते में, क्योंकि वो जिस रिश्ते में फंस चुके थे तो वो रिश्ता एक गंदगी की तरह निकला, या उनका जो करियर एक बीच में आ रहा था वो, या उनका फैमिली जो भी है, तो वो चीज़ से वो उभर कर आ चुके हैं, ठीक है। अभी शायद ये पर्सन अपने फाइनेंशियल लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा सेटल्ड है। एरीज हो सकता है, मुझे लग रहा है आपके आसपास कोई भी जगह हो सकता है कि जो स्ट्रॉबेरीज के लिए बहुत ज़्यादा फेमस हो, <laughs> या आप स्ट्रॉबेरी जूस या स्ट्रॉबेरी शेक खाना पसंद पीना पसंद करते हो, या कुछ भी स्ट्रॉबेरीज रिलेटेड हो सकता है, या कोई भी फ्रूट्स हो सकते हैं, या स्ट्रॉबेरीज आपके हेल्थ के लिए अच्छा हो, ठीक है। Okay, strawberry milk, okay, strawberry ice cream, something is related to strawberries. All right, so of course ये पर्सन उस कनेक्शन में जूसी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी वो मुझे गाना याद आ रहा है, लहू मुँह लग गया। So they are feeling quite passionate about you, they want to you can say कि वो आपको लाल कोई भी ड्रेस uh, में, कोई भी रेड ड्रेस में वो आपको देखना चाहते हैं। अभी मुझे चैनलाइज हो रहा है मैसेज। या अगर आप फीमेल हो तो उनको रेड लिपस्टिक, आपके रेड लिपस्टिक बहुत पसंद है, आपके लिप्स पसंद है। All right, so this is the thing what I what is going on in their mind. तो डेफिनेटली वो आपको जो रेस्पेक्ट नहीं दिए थे, सपोज हम पढ़ाई करने के लिए कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज़ में गए हैं, सो ऑफकोर्स वहाँ पे जो गुरु थे हमारे, जो प्रोफेसर्स थे हमारे, हमने उनको रेस्पेक्ट दिया। क्यों? क्योंकि वो हमसे दर्जा में बड़े थे, उन्होंने हमको एजुकेशन दिया, वो हमारा फ़र्ज़ है। तो अगर आप किसी को कमिटमेंट देते हो बाद में आप उसका डिसरिस्पेक्ट करते हो तो वो चीज़ सही नहीं है। तो यहाँ पे वो चीज़ सही नहीं जा रहा था, ठीक है, बिल्कुल भी। और यहाँ पे भी वो चीज़, वो बिल्कुल ये चीज़ रिपीट नहीं करना चाहते, वो माफ़ी मांगना चाहते हैं, they want to apologise to you, जो मुझे यहाँ पे साफ साफ दिखाई दे रहा है। There is a bow down energy, यहाँ पे झुकने की कोशिश कर रहे हैं इंसान आपके तरफ, ठीक है। शायद वो आपको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आपसे वो माफ़ी मांगने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल। यहाँ पे मुझे पीपल पेड़ की पत्ते दिख रहा है। पीपल पेड़ के सामने ऑफ कोर्स बहुत शुभ कार्य ही होते हैं। तो ये इंसान, ठीक है, अभी नेक्स्ट स्टेप जो भी लेंगे that is all about the holy connection, ठीक है, वो पवित्र रिश्ता में आपके साथ बांधना चाहते हैं। कोई ड्रेस उन्होंने आपको दिया, आपने उनको दिया, कुछ एक्सचेंज ऑफ कॉस्ट्यूम्स मुझे दिख रहा है यहाँ पे। जनवरी मंथ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, या दिसंबर, या हो सकता है अगस्त या जुलाई, कुछ इंपॉर्टेंट मंथ्स हो सकते हैं। विशाखा नक्षत्र हो सकता है, ओके। वो हमेशा आपको स्माइलीज ही भेजते गए, लेकिन रिस्पॉन्स के समय पे उन्होंने आपको छोटा छोटा वर्ड्स ही लिखा है। शायद अपने लॉन्ग लेटर मैसेजेस पे लिखते गए व्हाट्सएप या कुछ भी, but they had given you small small messages, क्योंकि वो इंटरेस्टेड नहीं थे, मतलब उनका इंटरेस्ट जा चुका था रिलेशनशिप में। और उसका मेन वजह है उनके फैमिली या कोई फैमिली में से ही कोई एक रिश्ता जो उन्होंने आपसे छुपाया। इवन कुछ लोग तो आपके पर्सन छुप के शादी भी कर लिए हैं कुछ लोगों के लिए, it's very can say negligible but still. But अभी वो रिश्ते में बिल्कुल खुश नहीं है और वो आपके पास नहीं आ पा रहे बोल के और इरिटेट हो रहे हैं, महसूस कर रहे हैं इरिटेशन। जिस तरह से गर्मी में बहुत ज़्यादा खुजली हो जाता है, अगर हम ध्यान नहीं रखते हैं अपने शरीर का, अगर हम पानी नहीं पीते हैं, अगर हमें कपड़ा सही से हम कॉटन के कपड़े नहीं पहनते हैं, या हमें हम नहाते नहीं हैं ठीक से ऑफ कोर्स, तो उस तरह से होता है, या एंटीसेप्टिक लोशन का यूज़ नहीं करते, उसी तरह से अगर आप गलत रिलेशनशिप में चले जाओगे तो इरिटेशन ही होगा। ये चीज़ उन्होंने रियलाइज़ कर रहे हैं। उनके नाक थोड़ा सा प्रोमिनेंट हो सकता है, ये उनके गोल मटोल हो सकते हैं, थोड़ा सा ये हेल्दी हो सकते हैं, मतलब ये पर्सन थोड़ा सा हो सकता है कि कभी कभार बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट डाइट में चले जाते हैं और कभी कभार क्या कर देते हैं, they try to take fatty foods, इस तरह से हो सकता है। कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन बिल्कुल आ, मतलब एवरेज बॉडी वेट या हाइट हो सकते हैं। ऑल राइट, बिल्कुल मुझे यहाँ पे महसूस हो रहा है ये एक, जिस तरह से होता है ना कि अगर हम आ, मतलब बैलेंस नहीं हुआ रिलेशन अभी बताओगे कि बैलेंस किस तरह से बैलेंस नहीं हुआ। फॉर एग्जांपल अगर हम कोई जगह पे जाते हैं खरीदारी करने के लिए और हमारे पास फॉर एग्जांपल क्रेडिट कार्ड नहीं चल रहा है, डेबिट कार्ड नहीं चल रहा है या कैश हमारे पास सफिशिएंट नहीं होता है, बट हमने उस जगह से फूड खरीद लिया या कुछ भी चीज़ हमने खरीद लिया, परचेस कर लिया, बट क्या हुआ, हमने उनको रीपे नहीं किया, तो बैलेंस हुआ वहाँ पे? बैलेंस नहीं हुआ ना, या वो हमको ज़्यादा पैसा दे दिए, लेकिन फॉर एग्जांपल हमको पैसा मिलना था लेकिन ज़्यादा मिल गया, हमने उनको रिटर्न जो बैलेंस था वो नहीं दिया, तो वहाँ पे इम्बैलेंसेस ही होगा। कुछ लोगों के लिए ये पर्सन सजिटेरियस हो सकते हैं। Sagittarius people are like hunting, they have hunting qualities. शिकारी, ज़रूरी नहीं कि सजिटेरियस हो, पर सजिटेरियस जिस तरह से क्वालिटीज़ होते हैं मैं आपको बताते जाते हूँ। They are hunters, they are opportunist. वो हमेशा अपॉर्चुनिटीज़ ही देखते हैं, चाहे वो उनके पर्सनल लाइफ में हो, प्रोफेशनल लाइफ में हो। वो आपके ऊपर डिसीजन होगा कि ये अगर आपकी ज़िंदगी में आए तो क्या आप उनको एक्सेप्ट करोगे। यहाँ पे फिर से केक्स आ रहा है, pastries, cakes, okay, so there will be a celebration. वो आपके साथ एंजॉय करना चाहते हैं, अपनी खुशी को शेयर करना चाहते हैं, अपनी गलती डेफिनेटली उनको पूरी तरह से रियलाइज़ हो चुका है। पान के पत्ते भी दिख रहे हैं मुझे यहाँ पे, पीपल के पत्ते दिखे, पान के पत्ते दिखे, आज बहुत कुछ शेप्स भी आ रहा है। यहाँ पे बेल दिख रहा है, सो वेडिंग बेल्स डेफिनेटली ये पर्सन आपके साथ शादी करना चाहते हैं अगर उन्होंने कमिटमेंट नहीं दिया है तो। अभी मैं देखना चाहती हूँ कि कितना दिन में, जिसका मेन चीज़ है कि कितना दिन में वो फैसला ले लेते हैं। इलेवन इलेवन नंबर्स भी दिख रहा है मुझे, वन वन यहाँ पे भी। ओके, यस, आप जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे, आप मुझे लग रहा है किसी के घर के आसपास चिड़िया इस तरह से होगा, उनका आवाज़ आ रहा है, इस तरह से हो सकता है। आपके सामने वाले दरवाजे फुल्ली लॉक्ड होगा कि 11 बजे होगा जब आप इस रीडिंग को देख रहे हो, सुबह हो सकता है, रात को हो सकता है। अभी मत बता देना कि yes no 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 no, आप तो जब रिलीज़ किए तभी देखे हमने, no it maybe maybe eleven eleven देख रहे हो आप, okay, maybe triple one comments हो सकता है आपने देखा कहीं पे, ओके। कितना दिन में फैसला लेंगे यूनिवर्स प्लीज़ बताइए, ओके। ये पर्सन हो सकता है two days, two weeks, two months, two hours में भी फैसला ले ले, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मतलब क्या है ना, बहुत हड़बड़ी में है ये इंसान, क्योंकि पहले बात तो है ये फुल्ली पर्सन, ये जो है इंसान, ये काफ़ी ज़्यादा अकेला महसूस कर रहे हैं, और जब हम अकेला महसूस करते हैं तभी हमें सहारा चाहिए होता है, ठीक है। जब हमको लगता है कि no we are independent, we don't need anyone, हम सफिशिएंट है, ठीक है? हम अपने इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। ये पर्सन इमोशनल हो रहे हैं, इनको अपने वश में ही नहीं है अपना इमोशंस, ठीक है? तो थोड़ा देख लेते हैं आपके लिए गाइडेंस फ्रॉम द यूनिवर्स, आपको क्या करने चाहिए बेसिकली हम देख लेते हैं। Okay, so what you need to do, basically what you need to do, basically what you need to do. एक ही मैसेज मैं लेना चाहूँगी, listening, listening to your intuitions 33, listen and the answer will be revealed. आप अपने इंट्यूशंस का सुने, एंजल नंबर्स का सुने, maybe 33 33 you see a lot, तो डेफिनेटली आपको जवाब मिल जाएगा। So here I am ending the reading. I hope you like it, and if you like please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness.